नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. आरजेडी से पूर्व सांसद बाहुबली छवि के दिवंगत नेता shahabuddin के बेटे ओसामा की राजनीति में एंट्री को लेकर कई तरह की बातें सामने आ रही है। इतना ही नहीं, इन सारी बातों को लेकर उन्होंने अपनी तरफ से कोई अस्पष्टता तो नहीं रखी है, लेकिन लगातार नेताओं की मुलाकात का सिलसिला जारी है। कभी आरजेडी, कभी बीजेपी, कभी जेडीयू के तमाम नेता उनसे मुलाकात कर रहे हैं और इसी कड़ी में अब मुंबई से सीधे सिवान पहुंचे Abu Azmi. और आपको बता दें कि ये समाजवादी पार्टी से आते हैं और इनकी मुलाकात हुई है ओसामा से और मुलाकात के बाद इन्होंने क्या कुछ कहा है और साथ ही साथ आरजेडी को लेकर क्या क्या बातें रखी है, आपको पूरी जानकारी विस्तार से देते हैं। पूर्व सांसद और राजद के दिवंगत नेता मोहम्मद shahabuddin के निधन के दो माह बीत चुके हैं। इसी बीच उनके बेटे ओसामा साहब के राजनीति में एंट्री की अटकलें लगाई जा रही है। ओसामा से मिलने बीजेपी, जेडीयू और राजद के नेता पहले ही सिवान जा चुके हैं। वहीं आज सपा के महाराष्ट्र इकाई के अध्यक्ष Abu Azmi भी सिवान पहुंचे। जानकारी के अनुसार महाराष्ट्र के विधायक Abu Azmi आज सीधे मुंबई से सिवान पहुंचे। यहां पर उन्होंने बंद कमरे में लगभग एक घंटे तक बातचीत की। बातचीत के बाद Abu Azmi ने कहा कि shahabuddin मेरे भाई समान थे, ओसामा से हमारा पारिवारिक रिश्ता रहा है, इसे राजनीति से जोड़कर न देखा जाए। Abu Azmi ने मीडिया से बातचीत में कहा कि shahabuddin हमेशा राजद के साथ रहे हैं, ओसामा के इस दुख की घड़ी में राजद को भी इनके साथ खड़ा रहना चाहिए। आजमी ने कहा कि मेरी इस मुलाकात को राजनीतिक एंगल से ना देखा जाए। बताया जा रहा है कि सपा यूपी में एमवाई समीकरण को मजबूत करने में जुटी है, इसी कारण सपा के नेता मुस्लिम नेताओं से नजदीकियां बढ़ाने में जुट गए हैं। ये नेता भी जा चुके हैं सिवान। आपको बता दें कि पूर्व सांसद और बाहुबली नेता shahabuddin के निधन के बाद राजद के विधायक तेज प्रताप यादव, एआईएमआईएम के bihar प्रदेश अध्यक्ष और निलंबित बीजेपी विधान परिषद टुन्ना पांडे सिवान पर ओसामा के घर पहुंच चुके हैं। बता दें कि shahabuddin का निधन दिल्ली में इलाज के दौरान हो गया था। वो उम्र कैद की सजा काट रहे थे। तो भले ही आरजेडी के दिवंगत नेता shahabuddin का निधन हो गया हो, लेकिन इसके बाद उनके बेटे की राजनीति में अगले कौन से कदम उनकी तरफ से उठाए जाएंगे, इसको लेकर फिलहाल चर्चा जोरों शोरों से हो रही है। और यही वजह है कि लगातार उस वोट बैंक को अपनी ओर करने के लिए हर पार्टी की तरफ से जोर आजमाइश की जा रही है। हर एक नेता अलग-अलग पार्टी से उनसे मुलाकात कर रहे हैं और उन्होंने अपने राजनीतिक जो उनके कदम होंगे उसको लेकर किसी तरह की अस्पष्टता तो नहीं रखी है। उन्होंने बताया है कि कुछ दिनों बाद मैं इन बातों पर सब कुछ साफ करूंगा, लेकिन अभी मुझे इन चीज़ों में दिलचस्पी नहीं। साथ ही साथ उन्होंने मुलाकात कर कई सारे नेताओं की मुलाकात के कई सारे मायने निकाले जा रहे हैं और अब सपा के जब Abu Azmi वहां पर पहुंचते हैं तो जाहिर सी बात है उत्तर प्रदेश में 2022 में चुनाव है और कहीं ना कहीं सपा की तरफ से MY समीकरण को साधने की कोशिश की जा रही है और इसके पीछे की यही वजह बताई जा रही है कि मुस्लिम वोटों को अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश की जा रही है और उन नेताओं से नज़दीकियां समाजवादी पार्टी की तरफ से बढ़ाई जा रही है। हालांकि उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर bihar के राजनीतिक दलों की बात करें तो उनकी तरफ से भी पूरी तैयारी है, लेकिन इन सब के बीच अगर हम बात करें आ, Abu Azmi की तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि इस संकट की घड़ी में आरजेडी को उनके साथ होना चाहिए था। हमेशा ही shahabuddin ने इन लोगों का साथ दिया है और मैं अपने पारिवारिक मुलाकात से आया हूं, मेरा इनसे पारिवारिक रिश्ता है, इसे किसी भी तरीके की राजनीति से जोड़कर नहीं देखा जाए। हालांकि इस वक्त bihar हालांकि इस वक्त उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव हैं और यही वजह है कि लगातार ये सियासी अटकलें लगाई जा रही है कि कहीं ना कहीं मुस्लिम समुदाय को अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश है समाजवादी पार्टी की तरफ से और ये मुलाकात यही मायने निकालती है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज़्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।